Hello friend, आज हम बनाते हैं बेसन की सब्जी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जिसके लिए हम दो कटोरी बेसन लेंगे और इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच अदरक लहसुन कूटा हुआ। और इन सभी मसाले को अच्छे तरीके से बेसन में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जैसे जैसे ज़रूरत हो पानी डालेंगे। पानी आप कम कम ही करके डालें ताकि बेसन में लम्स नहीं पड़े। और इस तरीके से पानी डालते हुए एक घोल तैयार कर लेंगे। और यहाँ देखिए पानी थोड़ा कम दिख रहा था तो थोड़ा सा पानी और डालकर इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक। नमक डाल के भी एक बार अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए घोल तैयार है। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देते हैं। मसाला बनाते हैं तब तक डाल देंगे चार चम्मच सरसों पीली वाली और 20 से 25 लहसुन की कलियाँ, फिर एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और आधा छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। और इन सभी मसाले को डाल के एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए मसाला तैयार है। अब यहाँ बेसन भी 10 मिनट हो चुका है। फिर एक कढ़ाई में तेल गरम, थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेल ज़्यादा नहीं डालेंगे। तेल जब गरम हो जाए तो ये बेसन वाले घोल को हम इसमें डाल देंगे और इसे हम मिक्स करते हुए अच्छे तरीके से मीडियम फ्लेम पर इसे चलाएंगे और सारे बेसन को भूनते हुए हम इसे सुखा लेंगे। और आप देख सकते हैं बेसन जैसे जैसे भून रहा है इसका पानी कितना सूखते जा रहा है और ये गाढ़ा होते जा रहा है। तो बस ऐसे ही करके इसे हम चार से पाँच मिनट लगता है सूखने में। और जब ये सूख जाए, जैसे आटा गूंथते हैं उस तरीके से ये दिखने लगेगा। और ये देखिए ये हो चुका है। तब गैस को बंद कर देते हैं और एक कोई भी थाली ले लेंगे जिसमें थोड़ा सा तेल डालकर इस तरीके से फैला देंगे और फिर सारे बैटर को इसमें डाल देंगे। और हाथ से हो या कलछी से जैसे भी हो थोड़ा सा गीला कर लेंगे और इस तरीके से चपटा करते हुए एक पूरा शेप दे देंगे और ठंडा होने देंगे। और देख सकते हैं दस मिनट बाद ये ठंडा हो चुका है। तो चाकू में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और जो भी शेप आपको मन करे उस शेप की ये सब्जी काट सकते हैं। और ये देखिए कितना आसान तरीके से ये कट रहा है और कितना अच्छा ये पीस में निकल रहा है। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा पतला पतला भी और ये अच्छे से तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम एक कढ़ाई गरम कर लेते हैं और उसमें डाल देंगे तेल। तेल जब गरम हो जाए तो फ्लेम को मीडियम रखेंगे और बारी-बारी से सारे कतली को हम इसमें डाल देंगे और डाल के हम तीन से चार मिनट के लिए इसे फ्राई कर लेंगे।
फ्राई करने से इसका टेस्ट अच्छा आता है। आप चाहे तो कच्चा भी बनाएंगे तो अच्छा लगेगा, लेकिन इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और आप देख सकते हैं सारे बर्फ़ी ये फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारे बर्फ़ियों को हम इसी तरीके से तल लेंगे। और ये ये सारे बर्फ़ियाँ अब तल चुकी है तो उसी तेल में हम डाल देंगे आधा चम्मच पीली वाली सरसों। जब सरसों चटक जाए फिर इसमें जो भी मसाला हम तैयार कर रखे रखे हैं उस मसाले को डाल देंगे। फिर इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर और इन सबको मिक्स कर देते हैं और डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक। नाम, नमक आप थोड़ा कम ही डालें, क्योंकि जब हम वो बेसन का कतली बनाए हैं तो उसमें भी नमक डाल चुके हैं। तो इसी तरीके से भूनते हुए मसाले को लगभग पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, जब तक कि तेल ना छोड़ दे मसाला। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे मसाला भून रहा है इसमें से तेल कितना अच्छा अलग हो चुका है। तो बस अब मसाले को ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट के लिए और इसे हम भून लेंगे। और भूनते हुए देखिए कितना अच्छा मसाला दानेदार हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर पानी डाल देंगे। पानी आप ज़रूरत के हिसाब से डालें, जितना आपको ग्रेवी पसंद हो। और आप एक बार इस रेसिपी को बना के देखिएगा। आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप देखिएगा ये पूरा मछली का टेस्ट देने वाला है ये सब सब्जी। और इस तरीके से देखिए पानी में जब एक बॉयल आ जाए तब इसे ढक देंगे। ढक के पाँच मिनट के लिए इसे पका लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा मसाला बन चुका है ग्रेवी। अब इसमें हम जो भी कतली है इसे हम इसमें डाल देते हैं और डाल के बस लगभग दो मिनट के लिए इसे ढक के बनाएंगे, पकाएंगे और ज़्यादा देर इसे नहीं पकाएंगे। और देखिए सब्जी का कलर कितना अच्छा आ गया है। तो बस अब हमारी सब्जी तैयार है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए बेसन की कितनी अच्छी सब्जी बन के तैयार है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक they दे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।